हेलो में डिड़ो फैमिली वलकेम बैक तो आवर सेनल सो आइज इंडिया का बेस्ट निव की मैपिंग एप मैंटिस माउस प्रो इस पे मैंने अल्रेड़ी एक सिंगल फोन एक्टिवेशन पे मैंने टुटोरियल वीडियो बनाया हुआ है बट उस वीडियो मुझे बहुत सार कमेंट आया कि मैंटिस माउस प्रो को मोबाइल टो मोबाइल कैसे एक्टिवेट करें तो आज की इस वीडियो में आपको मोबाइल टो मोबाइल एक्टिवेशन करके भी बताऊंगा एंड इस एप्लिकेशन का माउस प्रोबलम को भी सॉल्व करके बताऊंगा तो वीडियो देख लेना, अब यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे, मेरे पास है अभी दो Android फोन, और यह दोनो Android 8 है, आपको अगर Android 10 तक हो, तब आप में यह डवल फोन एक्टिवेशन काम कर जाएगा, आप लोग एजली एक्टिवेट कर पाओगे, बट यहाँ पर मैंने दोनों में मैंटिस माउस प्रो को अल्रेडे इंस्टॉल किया हुआ है, और अब यहाँ पर आप लोग देखो, जब मैं एक्टिवेशन पर जाता हूँ, तो यहाँ पर बहुत सारा ओप्शन आता है, यहाँ पर Android 11 में यहाँ पर on device activation है, बट यह तो यहाँ पर Android 8 है, तो यहाँ पर Android to Android activation करने का यहाँ पर option दिख रहा है, तो अब यहाँ पर हम लोग बात करने के लिए क्या क्या चीज़ों की जरुरत परने वाली है, तो सबसे बहले यहाँ पर आपको एक OTG केबल की जरुरत परने वाली है, और साथ में यहाँ पर एक USB केबल की, जो आपने mobile charger से इसली निकाल सकते हो, तो अब यहाँ पर देखो मेरे Oppo वाला जो फोन है, उससे मैं Samsung वाले फोन को एक्टिवेट करने वाला हूँ, तो अब यहाँ से हम लोग OTG को डाटा केबल से कनेक्ट कर देते हैं, यहाँ पर देखो OTG वाला साइड, जिस फोन से आपको एक्टिवेट करना है, उस पोन में आपको एक्टिवेट करना है, लाइक मेरा जो Samsung वाला फोन है, इस ही में एक्टिवेट करना है, तो इसमें आप लोग को developer option को इनेवल करना होगा, developer option इनेवल करने के लिए about phone में आपको build number पे आपको 7 to 8 time क्लिक करना होगा, और उसके बाद यहाँ पे developer option इनेवल हो Android to Android वाला जो यहाँ पे waiting process आ रहा होगा, दिख रहा होगा, और अपने phone में आप लोग को सबसे पहले connect करने से पहले, आपको यहाँ पे second वाला option चूज करना होगा, यहाँ पे second वाला आप लोग को mantis ready का tool है, वो वाले को यहाँ पे select करना होगा, उससे पहले मैं यहाँ से अपने phone को भी connect कर लेता हो, यहाँ दोनों का आप लोग interface देख सकते हो, तो यहाँ पर अभी मैं अपने phone को Samsung से connect कर लेता हो, इसका jack थोरा ढीला है, इसलिए यह थोरा problem कर रहा है, तो अभी देको यहाँ से मैंने जैसे connect किया, अभी यह कोई response नहीं किया, तो यहाँ से मैं फिर से निकालूंगा jack को और फिर से connect कर दूंगा, तो यहाँ पर अभी आप लोग देख रहोंगा एक pop-up show हो रहा है, तो यहाँ पर मैं tick mark करके इसको OK क्लिक कर देता हो, तब यहाँ पर आप लोग देखो मेरे Oppo वाले phone में यह connect हो चुगा है, और यहाँ पर start connection पर click करना ह और यहाँ पर done हो जा रहा है, तो यहाँ पर दो-तीर बार आप लोगो को ऐसे कर देना है, जैसे आप लोग करते हो तो आपका mantis mouse pro successfully activate हो जाएगा, यह बहुत easy step है, बस आप लोग double phone से दोनों में mantis mouse pro को install कर लो और सारा step by step follow कर लो, इसे तरीके से आप लोग भी android 10 में या पर जो भी android version हो उसमें activate कर सकते हो, अब यहाँ से हम लोग इसके main problem के बारे में बात करते हैं, यहाँ पर अभी आप लोग देख रहे हो, कि मेरा जो है ant e-esport का gaming mouse है, तो यह इसमें proper work नहीं करता है, यह इसमें बहुत lag करता है, इसलिए मैं यहाँ पर zebronik का power वाला normal mouse यू तो यहाँ पर आप लोग देखो, इसमें main आता है id band का और login का, तो यहाँ पर अभी सकते फेले तो login का बता देता हो, कि यहाँ पर आप लोगों को यह automatic main account detect कर लेता है, क्योंकि यह जो application है, वो flirting windows पर work करता है, यहाँ पर आपका direct free fire जब play करोगे, तब आपका main account automatic यह detect कर द direct चलेंगे training round में, इसके मैं best key mapping के बारे में भी बता देता हो, कि सबसे पहले तो मैं यहाँ पर इसका पुरा full key mapping कर लेता हो, बस यहाँ पर key mapping बहुत easy है, और इसके मैंने already video बनाया हुआ है, उपर आई button में या फिर video के end में में वो वीडियो लगा दूँग, वहाँ से तो अब यहाँ से हम लोग इसके main process के बारे में बात करते हैं, इसका जो mouse का wheel button है, वो भी इसमें काम करता है, लाकि यहाँ पर wheel up करते हो, तब यहाँ पर आपको scroll up का एक button आ जाते है, तो इसको हम weapon 1 पे रख देते हैं, एक और key लेते हैं, इसको scroll down पे select करते हैं, यहाँ पर इस button को weapon 3 पे रख देते हैं, और इसका भी testing बहुत ही important है, तो चलो दे ट्रेनिंग ग्राउंड में, अब यहाँ सेम लोग आ चुके है, ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर, अभी आप लोग यहाँ पर देख रहे होगी, यहाँ पर यह जो मेरा normal mouse यह perfectly work कर रहा है, और आपको panda mouse pro में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा, और ऐसे भी अभी new application है, तो इसमें बहुत सारे bugs भी होगा, और वो सब update के साथ fix होता जाएगा, बट अब हम लोग बात कर लेते हैं, mouse issue के बारे में, तो यहाँ पर आप लोग अगर इसमें normal mouse use करते हो, तब यह यह proper work करेगा, यहाँ पर जैसे ही मैं इसको disconnect करता हो, और उसके बाद मैं अपना gaming mouse and यह spot वाला लगाता हो, और अब आप लोग देखो, मैं इसको जब move कर रहा हूँ तो यह कितना lag कर रहा है, मतलब मैं move करके, shake करके मैं छोड़ दे रहा हूँ, और उसके बाद भी देखो, तो subscribe जरूर कर लेना, कोई भी वीडियो मिस ना करने के लिए, और कोई भी प्राब्लम हो, कमेंट करके जरूर बताना, और next वीडियो किस टापिक पर चाहिए, वो भी कमेंट करके जरूर बता देना, ओके, तो बस यार मिलते दे लगले वीडियो में, तब तक के लिए,